आप देख रहे हैं TNB एक दरजन से अधिक लोग घाईरों हैं इस घटा के बाद गाउं के प्रिंस और अविशंकर समेट कई लोगों ने अपनी जान की परवा नहीं की और अंधेरे की बीच गहरे कुवे में उतर गये एक एकर के महिला, यूती वो बच्चियों को बाहर निकालना शुरू किया छे लोगों को बाहर निकाला जा सका था और इस बीच पुलिस भी आगे ग्रामेनों के नुसार पुलिस की मौजुदगी में 23 महिला, यूती और बच्चियों को कुवे से बाहर निकाला गया है भी शामिल हैं एक दरजन सदिक लोग गंबी रुप से घायल हैं उन्हें अस्पताल में भरती कराए गया है कुवे में और लोगों की होने की आशंका पर देर रात तक बचावकार चलता रहा जांदकारी के मताबिक रात में हल्दी की मटकोर की रस्म के दोरान अचानक कुवे पुलिस आई और आस्पास के लोगों के साथ मिलकर सब को कुवे से बहार निकाला गया गाउं से जीला अस्पताल तक हाहकार मचा हुआ है कमिशनर डिय जी डियम एस्पी ने मौके पर पहुंचकर राहत बचावकारी की जांदकारी ली इसके साथ ही पिरिद परिवार को हर अधा की जारी थी घर से करिब 100 मीटर दोर इसित कोवे के साबने अने की विवाग के पहले की रस्म का कारीकरम चल रहा था जिस कोवे के पास कारीकरम चल रहा था उससेijn स्लैब बनाकर बंद किया गया था रस्म के दोरान बरी संख्या में महिला यूती वो बच्चियां कुवे पर बने सिलाप पर जाकर खरे हो गए अचानक सिलाप टूट गया और उस पर खरी महिला यूतीयां वो बच्चियां कुवे में समागे कुमा काफी गहरा है पानी भी भरा था इस घटना के बाद चीख पुकार मच गई आसपास के लोगों ने राहत बचाओ काम शुरू किया लेकिन अंधेरा होने के वज़े से कोई खास सपलता नहीं मिल सकी इस बीच किसी व्यक्ति ने घटना की सोचना पुलिस को दे दलबल के साथ आए पुलिस कर्वियों ने राहत बचाओ कारे तेज किया जिन लोगों को कुवें से बाहर निकाला गया उन सब को जिला स्पताल ले जाए गया डॉक्रों ने परिक्षन किया और तेरा लोगों को मिर्थ घोशित कर दिया सबके शव जिला स्पताल की मोर्चरी के पास रखा गया है यह देखकर हर कोई रोने लगा एक साथ तेरा शव देखकर सबकी रूह काप गई इन मिर्थों को की हुई पहचान पूजा यादो 20 वर्षे, सशिकला 15 वर्षे, आर्थी 13 वर्षे, पूजा 14 वर्षे, जोती 14 वर्षे, मीरा 22 वर्षे, ममता 35 वर्षे, शकुंतला 34 वर्षे, परी 20 वर्षे, राधिका 20 वर्षे, सुंधरी 9 वर्षे इन में से दो महिलाओं की शिनात नहीं हो पाई है डियेम ने हाथ से मरने वाले परते के परिजनों को 4-4 लाख रुपे साहता राशी दिये जाने की बात कही है घायलों की हालत कमधिर इस घटना के बाद गाउं के प्रिंस और अविशंकर समित कई लोगों ने अपनी जान की परवा नहीं की और अंधेरे की बिच गहरे कुए में उतर गए एक एकर के महिला, यूती वर बचीयां को बाहर निकालना शुरू किया 6 लोगों को बाहर निकाला जा सका था इस पीच पुलिस भी आगे ग्रामेनों के नुसार पुलिस की मौजुदगी में 25 महिला, यूती और बचीयों को कुए से बहार निकाला गया कई घायलों को अस्पताल में भरती कराया गया इन सबका इलाज चल रहा है डॉक्टरों के मुताबिक कईयों की हालत गंभीर बनी हुई है पांच साल पहले भी होई थी बरी दुरगटना नुरंगिया गाव में पांच वर्ष पहले भी एक शादी समारों के दोनान बरा हाथसा हुआ था ग्रामिनों के रुसार वर्ष 2017 में गाव में बरात आई थी जिससे सरक के किनारे द्वार पूजा से पहले आरकेस्ट्रा का करेक्टन चल रहा था बराती और घराती आरकेस्ट्रा देख रहे थे और इस दोनान अनियंद्र पिक अप लोगों को रौन देते हुआ निकल गे थी इसके साथ ही घायलों के जल से जल स्वस्त होने की कामना करता हो अस्थानी प्रशाशन हर संभव मदद में जूटा है वह उत्ताप प्रदेश के मुख्य मंतरी योगी आदेतनाप ने इस घटा पर ट्वीट करते हुए इसे दुर्भागी पून बताया उन्होंने सोशन मीडिया पढ़िखा जनपत कुशी नगर की ग्राम नौरंगिया स्कूल टोला की एक दुर्भागी घटना में कोई ग्राम मास्यों की मृत्य अत्यान दुखत है मेनी सविन नाए मिर्थकों के शोक संत्रत परिजनों के साथ है प्रभुश्री राम से घायलों के सिग्र स्वास्त लाब की कामना है खबरों में फिलाल इतना ही डेश और दुनिया की ताजा अपडेट्स के लिए लॉगिन करें